Hi everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कटहल की सब्ज़ी की रेसिपी, जो बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। तो यहाँ हमने ऐसे छोटे छोटे पीसेस में इसको काट लिया है और इसको अच्छे से गर्म पानी से धो लिया है। तो अब हम इसको बॉयल होने के लिए डाल देंगे। तो यहाँ हम एक प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें सारे पीसेस डाल देंगे और इसको हम एक सीटी आने तक पकाना है। इसको ज़्यादा गलाना नहीं है, एक सीटी में ही अच्छे से गल जाता है। तो यहाँ हमने दो गिलास भर के पानी डाला है। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस इसके बराबर तक ही पानी डालना है। पानी डालने के बाद अब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर हमने हाफ़ टी स्पून लिया है, बस इसका कलर चेंज करने के लिए। और वन टीस्पून नमक डाल देंगे ताकि इसमें अच्छे से नमक इसके अंदर चला जाए। और इसको गैस पे रख के हाई फ्लेम पे एक सीटी आने तक पकाना है हमको। तो इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। तो अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसको एक सीटी आने तक पकाएंगे। तो अब हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हमने एक कढ़ाई में फोर टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल में बहुत ही अच्छा बनता है। तो यहाँ हमने दो मीडियम साइज़ का अनियन लिया था, उसको गोल्डन ब्राउन होने देंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसमें Onion paste डाल देंगे। तो यहाँ हमने दो मीडियम साइज़ का अनियन जो है उसको ग्राइंड कर लिया था, इसको मिला लेंगे और इसमें जिंजर Garlic paste डाल देंगे। जिंजर Garlic paste में भी हम one tablespoon garlic paste और one tablespoon ginger paste डाल देंगे और मिला के एक मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। एक मिनट तक अच्छे से भुनने के बाद अब हम इसमें इसका मसाला डाल देंगे। तो यहाँ हमने वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून भर के जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून हल्दी डालेंगे, क्योंकि हल्दी हमने उसमें भी डाला था बॉयल होने के टाइम पे। मिला लेंगे अच्छे से और इसको भी एक दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। मसालों के साथ अच्छे से भुनने के बाद अब हम इसमें टमाटर डाल दिए हैं। तो टमाटर हमने दो मीडियम के साइज़ का लिया था, मिला लेंगे अच्छे से और इसको भी तब तक भूनेंगे जब तक टमाटर अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ हमने दो तेज़ पत्ता वन टीस्पून भर के Garam masala pwdr भी डाला था, जो हम वीडियो में दिखाना भूल गए थे। मिला लेंगे अच्छे से और इसमें कटहल के पीसेस डाल देंगे। तो यहाँ हमने इसको अच्छे से डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसको पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम में भुनेंगे। भूनने के बीच में ही अब हम इसमें नमक डाल देंगे वन टीस्पून। वन टीस्पून हमने पहले बॉईल करने टाइम पे भी डाला था, तो इतना नमक काफ़ी है। मिला लेंगे अच्छे से और इसको भी एक दो मिनट तक और भून लेंगे।
तो यहाँ अच्छे से सब्ज़ी को भुनने के बाद आप देख सकते हैं इसका ऑयल भी बाहर आ गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे एक कप। हम एक कप ही डालेंगे क्योंकि हमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं डालना है इसमें, थोड़ा सा ही डालना है। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी डालना है तो इसमें आप ज़्यादा पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो हम इसको मिला लेंगे और इसको ढक के दो मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। दो मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाने के बाद यहाँ हम सब्ज़ी को अब देख लेते हैं। तो यहाँ हमारी सब्ज़ी का जो है वो कलर चेंज हो गया है और इसका तेल भी बाहर आ गया है। तो अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। तो ये हमारी कटहल की सब्ज़ी जो है वो बनके तैयार हो गई है। ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी रेसिपी है और ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो please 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 like share और subscribe करना ना भूलें मेरे चैनल को। And thanks for watching.